राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज इस वीडियो में हम Gupt Navratri की पूजा विधि जानेंगे। साल 2024 में Gupt Navratri 10 फरवरी दिन शनिवार से शुरू होकर 18 फरवरी दिन रविवार को समाप्त हो जाएगी। वर्ष में चार navratri मनाई जाती है, दो प्राकृतिक और दो Gupt navratri. आज इस वीडियो में मैं आपको Gupt navratri की बहुत ही सरल पूजा विधि बताने वाली हूँ। तो देखिए, अब जहाँ भी आपको पूजा करना है उस जगह को अच्छे से साफ करके चौकी लगा लें। चौकी पे आप लाल रंग के वस्त्र बिछा लें, क्योंकि माता रानी की पूजा में लाल रंग का ही प्रयोग किया जाता है। तो देखिए, मैं यहाँ पे बिना कलश स्थापना किए सरल विधि से पूजा कर रही हूँ। आप चाहे तो कलश स्थापना करके भी पूजा कर सकते हैं। अगर आप सरल विधि से पूजा करना चाहते हैं तो फिर आप अपने मंदिर में भी पूजा कर सकते हैं। अब हम थोड़े से अक्षत का आसन देकर माता रानी की फोटो या मूर्ति जो भी स्वरूप है आपके पास उनको विराजमान कर लेंगे। अगर आपके पास माता रानी की मूर्ति है तो आप उनको स्नान करा लें। इसके बाद हम गणेश जी को विराजमान कर लेंगे। तो हम थोड़े से अक्षत का आसन देकर गणेश जी को विराजमान कर लेंगे। इसके बाद हम अक्षत का आसन देकर दीपक जला लेंगे। मैंने यहाँ पे सिर्फ पूजा करने तक के लिए दीपक जलाया है। आप चाहे तो अखंड ज्योत भी जला सकते हैं, पर आप ध्यान से जलाएं क्योंकि अखंड ज्योत की देखभाल करनी पड़ती है। इसके बाद हम जल के छींटे लगाकर भाव रूप में सभी को स्नान करा लेंगे। इसके बाद हम सर्वप्रथम दीपक की पूजा करेंगे, तिलक करेंगे, फूल अर्पित करेंगे। अब हम गणेश जी की पूजा करेंगे। चंदन से, रोली से तिलक करेंगे, वस्त्र स्वरूप कलावा अर्पित करेंगे, जनेऊ अर्पित करेंगे और दुर्वा अर्पित करेंगे। साथ में हम फूल भी अर्पित करेंगे। इस तरह से हम गणेश जी की पूजा करेंगे। Gupt navratri में गुप्त रूप से दस महाविद्याओं की पूजा की जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष माघ मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से Gupt navratri की शुरुआत होती है। अब हम माता रानी के नौ स्वरूप को रोली से तिलक करेंगे, सिंदूर से तिलक करेंगे, वस्त्र स्वरूप हम माता को कलावा समर्पित करेंगे। इसके साथ देखिए, माता को चुनरी जरूर अर्पित करें। तो हम माता को चुनरी अर्पित कर देंगे। अब हम फूल अर्पित करेंगे।
अगर आपको मिल जाए तो गुड़हल का फूल ज़रूर से अर्पित करें, क्योंकि माता को लाल रंग के फूल अति प्रिय हैं। अब हम सभी को अक्षत अर्पित करेंगे, माता को हम श्रृंगार का सामान अर्पित करेंगे। आप पहले navratri या लास्ट navratri के दिन भी माता को श्रृंगार का सामान अर्पित कर सकते हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी दिन श्रृंगार का सामान माता को अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम भोग प्रसाद अर्पित करेंगे। भोग में आप बतासे का भोग जरूर लगाएं। इसके साथ आप कोई भी ऋतु फल का भोग लगा सकते हैं। अब हम एक लोटा जल अर्पित कर देंगे, दक्षिणा अर्पित करेंगे। पूजा में दक्षिणा जरूर से अर्पित करें। दक्षिणा अर्पित करने से पूजा में यदि कोई कमी हुई होती है तो वो पूरी हो जाती है। इसके बाद हम सभी को धूप दिखाएंगे। अब देखिए, माता रानी को पान के पत्ते पे भोग लगाया जाता है, इसे मुख शुद्धि भी कहा जाता है। तो हम पान के पत्ते पे दो लौंग ले लेंगे। लौंग आपको फूल वाले ही लेने हैं। दो इलायची ले लेंगे, एक बतासा और एक सुपारी ले लेंगे। ये सभी चीज़ हम पान के पत्ते पे रखकर माता रानी को भोग लगाएंगे। इसके बाद देखिए, आप चाहे तो पूजा के समय दुर्गा सहस्त्र नाम पढ़ सकते हैं या फिर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ भी कर सकते हैं। जो भी आप पढ़ना चाहें आप वो पढ़ सकते हैं, या फिर आप किसी कारण से नहीं पढ़ सकते तो फिर आप सिर्फ पूजा भी कर सकते हैं। इसके बाद हम प्रेम पूर्वक आरती करेंगे। तो हम गणेश जी की, माता रानी की, सभी की हम आरती कर लेंगे। आरती के बाद हम हाथ जोड़कर माता रानी से पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। तो इस तरह से आप सरल विधि से भी gupt navratri की पूजा कर सकते हैं या फिर आप कलश स्थापना करके भी पूजा कर सकते हैं। किसी भी विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए गुप्त तरीके से gupt navratri की पूजा की जाती है। गुप्त सिद्धियों की प्राप्ति के लिए gupt navratri सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है। आप अपनी किसी विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए gupt navratri में माता रानी की पूजा जरूर से करें। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।